असलाम लीकुम दोस्तों तो आज का हमारा जो विलोग है हम काले तीतर की मट्टी बनाने जा रहे हैं कि उसको किस तरह की मट्टी देनी चाहिए ये मैं चूफों वाली मट्टी के लेकर आया हूँ और इसमें आप जो समान डालने मैं आपको बता देता हूँ सोहा डल नहीं है इतनी सी और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना और इसको पिंजरे के अंदर ढाल दें पहला दें अच्छी तरह ये अच्छी तरह डाल दें आपने पिंजरे के अंदर तो अब इसमें आपने थोड़ा सा आटा लेना है चनों का इसके लावा गंदम हो इसके लावा खजूर वगएरा हो सब पिसे हो इसके अंदर डाल दें मिक्स कर लें ये मिक्स हो गए इसके बाद आपने गुलाब का अर्क लेना है अर्क गुलाब ये लेकर आपने मट्टी के उपर डाल दें अच्छी तरह मिक्स कर लें इसको भी इसको मिक्स कर लिया अब अपने तीतर को आगे करें और पिंजरे में डाल ये पड़ा है मारा तीतर अब तीतर को मट्टी के अंदर डालते हैं झालते हैं